गोरगपूर रेल्वे स्टेशन के प्लेटफार्म नंबर 7 पर वंदे भारत एक्स्टरेस ट्रेन पहुंची जिसके सम्मन में पुर्वत्तर रेल्वे के CPRO पंकच कुमार सिंग ने बताया कि वंदे भारत एक्स्टरेस ट्रेन की पहली रेक पहुँच चुकी है जो की वंदे भारत ट्रेन उत्तर परदेश के वारार्सी से दिल्ली के बीच चलाई गई थी अब यह ट्रेन उत्तर परदेश में दूसरी ट्रेन है जो की गोरकपूर से आयोध्या प्रयागराज लखनव तक चलेगी इसमें जो दरवाजे हैं वो आटोमेटिक है और हर कोच में स्क नई से चलकर गोरकपूर आई है जिसको पीम नरिद मोदी हरी जंडी दिखा कर शुबारम करेंगे ब हम पीम साटलूर कोच में जिस खरातवोर को चीज आपताश से वोरकपूर मारताओी तके ऴूसरी कोश दिखा क्प upsideunden मेंसे जिसमेर को ब Firma principles तके और दो नह दो नहाँ है इस तमन्द में गुरकपूर पुर्वत्तर रेलवे के सीप्यारो पंकज कुमार सिंग ट्रेन ड्राइवर अनूप सक्सेना ने कहा ये नई टेकनोलजी जो भारत में लेकर आए हैं आप सभी को पता है कि पहली टेन जो चलाई गई थी वो उत्तर परदेश के वाराटसी से दिली के बीच में चलाई गई थी और उत्तर परदेश को मिलने वाली ये दूसरी टेन होगी जिसका शेडूल अभी बनाया जा रहा है कि किस रूट पे और किस टाइमिंग के साथ चलेगी जैसी शेडूल आजाता है आपनों के साथ उसको शेयर करेंगे इसमें जो दरवाजे हैं आटोमेटिक हैं जो इसके सेव्टी फीचर्स हैं वो बहुत अच्छे हैं कवज टेकनोलोजी से यूप्त है यह तेन इसमें जो एक्सिलरेशन की शमता है वो बहुत अच्छी है बहुत ही तेजी से हार स्पीट पहुंच जाती है एक सो साथ किलोमेटर प्रद घंटे के स्पीट से चलने के लिए सक्षम है जो लोको पाइलट और गाड के बीच में जो बाचीत होती है वो रिकॉर्डड रहती है तो इसम हम लोग वाक्ट्रू उसके साथ भी करेंगे और देखेंगे कि बंदे भारत किस प्रकार से भारत की सबसे उद्नत टेक्नोलोजी युक्त टेन है और उसका फाइदा यहां किस्थानी लोगों को मिलेगा उच्छ अथकारी से लीजेगा निच्ख तेन कारी आपको हमारे उचफ्कारी देंगे की क्या स्ब्सक्राइए निच्ट की स्पिट है तो इसमें बाकी जानकारी आप के उसमें निच्थकारी लीजेगा खेंगे है